स्वागत है आपका आज के एक और तड़कते भड़कते चटपटे मसालेदार वीडियो में। दोस्तों, बहुत दिन से आपकी रिक्वेस्ट आ रही थी कि कहीं कहीं जाइए, कहीं कहीं में आपको इस वीडियो में आगे पता चलेगा हमको कहाँ जाना है, वहाँ जाएंगे। अगर पॉसिबल हुआ तो हम आपको गणेश जी के दर्शन कराएंगे, माँ के भी हमारे दर्शन कराएंगे और उसके बाद थोड़ा सा मैं आपको शहर भी घुमाऊंगा। तो आज की वीडियो थोड़ा सा उतनी ज़्यादा हो सकता है आपको इंटरेस्टिंग ना लग पाए, क्योंकि आज बातें ज़्यादा और काम कम होगा। हर वीडियो अच्छी नहीं बन सकती है। प्लीज़ देखिए, चैनल के साथ जुड़िए, आपको मज़ा आएगा।
जय गणेश भगवान। डेली यही जूता पहनता हूँ और यही मोजा पहनता हूँ। मोजे तो मेरे पास बहुत सारे हैं, मतलब 2-3 तो हैं। जूता एक ये है, एक वाइट वाला है, लेकिन क्या है स्पोर्ट्स के हिसाब से ये वाला सही है। इसको पहन के हम काफ़ी ज़्यादा दूर तक चल सकते हैं और थोड़ा सा दौड़ भी सकते हैं, प्रॉब्लम होगा नहीं, इसलिए ये वाला जूता मैं ज़्यादा प्रेफर करता हूँ पहनने के लिए। आता हूँ मरिए नहीं, ठीक। जय श्री राम। गुड इवनिंग मेरे दोस्तों। अभी जब लास्ट वीडियो में शूट करने गया था तो उस वीडियो को शूट करने में लगभग शाम को निकला था 5 बजे के आसपास, और अभी भी लगभग 5 बजे के आसपास बज रहे हैं और मैं अभी अभी निकल रहा हूँ। रीज़न क्या है इसके पीछे, देखिए हमारी जो लाइफ होती है ना, एक तराजू के जैसे होती है। हमको लाइफ को बैलेंस करके चलना पड़ता है। अगर आप बैलेंस नहीं रखेंगे लाइफ में तो फिर आप हमेशा परेशान रहेंगे, जो कि मेरे साथ अभी हो रहा है। इस चैनल को लेके मैं बैलेंस नहीं कर पा रहा हूँ, क्योंकि इस एक चैनल की मेहनत बहुत ज़्यादा हो जा रही है मेरे जीवन में। वीडियो शूट करके आओ, उसके बाद एडिट करो, बहुत ज़्यादा टाइम लग रहा है। और <laughs> आपको जो स्लो मोशन देखने में मज़ा आता है उसके लिए मुझको बहुत ज़्यादा एफर्ट्स डालने पड़ते हैं, और मैं एफर्ट डालने से पीछे नहीं हट रहा हूँ। जैसा उसका आउटपुट मिलता है ना, उस हिसाब से फिर व्यक्ति काम करता है। तो बात ये हो रही है कि ये एफर्ट मुझसे ज़्यादा ले रहा है चैनल, और उसी की वजह से मैं अपनी डेली रूटीन को अच्छे से फॉलो नहीं कर पा रहा हूँ। प्लस आज मैं वीडियो एडिट कर रहा था तो मेरा थोड़ा सा सिर भी घूम रहा था, लेकिन उसके बाद भी मैंने एडिट किया, जबकि जनरली मेरे साथ ऐसा कभी नहीं होता है कि मेरा सिर घूमे। मतलब भगवान का आशीर्वाद है मेरे ऊपर कि कभी मेरा सिर दर्द नहीं देता है, टच वुड यार, नज़र ना लगे। लेकिन पता नहीं क्यों शायद वर्कलोड के चक्कर में हो सकता है आज थोड़ा सा सिर में दर्द था। तो यही एक रीज़न है कि मैं इस चैनल पे रेगुलर नहीं रह पाता हूँ, और हो सकता है कि आगे रेगुलर ना रहूँ, लेकिन जब तक रहूँगा तब तक आपको मज़े दूंगा, फुल मज़े। 17, 16, 15, 14, 13, 12, रुकना ही पड़ेगा। 11।
2 साल बाद हम लोग गणेश चतुर्थी अच्छे से मनाएंगे और जैसे ही गणेश जी जाएंगे फिर हमारी माता आएंगी, देवी आएंगी। और उम्मीद तो की जा रही है कि इस बार बहुत जोरों का मजमा लगने वाला है। बाप रे, 1 मिनट से भी ऊपर लग रहा है, 90 सेकंड का यहाँ पे टाइमिंग चलता है। और यहाँ पे भी रेड लाइट, दमोह नाका चौक।
Sun is always shining. A bite of the
चलिए, अरे ये तो बहुत नाइंसाफी है, खुल 30 सेकंड के लिए रहा है और रुकना एक 90 मिनट के लिए रहा है, सॉरी 90 सेकंड्स के लिए रहा है। कोई बात नहीं। बहुत दिन से वीडियो के नीचे रिक्वेस्ट आ रही थी कि उखरी जाइए, उखरी जाइए। चलिए आज हम उखरी से भी हो ही आते हैं। हमने सोचे
Better than the country, welcome to the city, where the girls are pretty and the boys are too. If you want a lover, you will find plenty, and they do it all, but they don't say I love you.
एक आदमी सिर्फ चल सकता है यहाँ पे, और ये कब से है पता नहीं कब तक रहेगा ऐसा
Welcome to the city, it's a turn on. Get it all, get it, baby, but don't say I love you. Welcome to the city. Welcome to the city.
काम। हालांकि प्रगति तो पकड़ा है फ्लाईओवर का, ओहो बन भी गया है काफ़ी ज़्यादा यार।
In the nest of dreamers, place for the homeless.
आज हम जहाँ जाने की कोशिश कर रहे हैं, मैं उम्मीद करता हूँ कि एक बार में हम वहीं पहुँचे, क्योंकि कल बहुत ज़्यादा उल्टा चले गए थे। दमोह नाका से मैं दीनदयाल चौक चला गया था उल्टा, उसके बाद फिर वापस आया। आज होपफुली ऐसा ना हो कि हम बहुत आगे चले जाएं, फिर रिटर्न आना पड़े और फिर वीडियो शूट करें, क्योंकि टाइम भी फिर हो जाएगा ज़्यादा। 5:16 हो रहा है।
They do it all, but they don't say I love you. Get your sexy on, get your sexy on.
मम्मा
Welcome to the city, it's a turn on. Get it all, get it, baby, but don't say I love you.
ये देखिए टहल रहे हैं छोटू आराम से, इनकी भी जिंदगी सही है।
Welcome to the city. Better than the country, country, the city, city. We don't say I love you.
ओहो दिख गए गणेश जी, दिख गए गणेश जी, दिख गए, सही जगह आ गए हम लोग। प्रकाश साहू मूर्तिकार, देखते हैं क्या पोजीशन है। भैया जय श्री राम। चलिए जी, आपकी रिक्वेस्ट पे हम यहाँ आ तो गए थे, लेकिन हमारे साथ क्या हुआ, हमारे साथ हो गया प्रैंक। वीडियो शूट करने का परमिशन हमको मिला नहीं। कोई बात नहीं, कचपुरा जी की महाकाली जी के पास चलते हैं, वहाँ का भी आपको अपडेट जानना था, अब वहीं का अपडेट हम दे देते हैं।
I'll take you where the sun is always shining.
A bite of the
Vlog का ऐसा है ना कि शाम को निकलो तो बहुत मज़ा आता है। दोपहर में जैसे 12 बजते हैं या 10 बजता है, जब 10 बजता है ना दिन का, माता एक खड़ी है, तो मुझको लगता है कि यार इतनी धूप है, कैसे निकलेंगे व्लॉग शूट करने। तो उतने समय आजकल मैं एडिट कर ले रहा हूँ, वीडियो को एडिट कर लेता हूँ, फिर एडिट करते करते अपलोड करते करते शाम हो जाती है। फिर सोचता हूँ, मूड बनाता हूँ, अपने आप को बहुत मतलब सांत्वना देता हूँ कि चलो यार चलते हैं वीडियो शूट करने। तो फिर शाम को निकल रहा हूँ वीडियो शूट करने, क्योंकि वाकई में दोपहर में ना दिमाग गर्म हो जाता है, <laughs> निकलने का मन करता नहीं है। तो इसलिए शाम को सही है, वीडियो बनाना बहुत अच्छा लगता है।
So turn on, get it all, get it, baby, but don't say I love you. Welcome to the city. Welcome to the city.
पहुंच गए हैं हम फाइनली कछपुरा वाली माता जी के पास, और यहाँ का अपडेट अब मैं आपको दूंगा। भीड़ है रास्ते में, उस पार चलने के लिए लगेगा समय।
Feel of the danger you feel with the stranger.
जैसे मैं देख पा रहा हूँ वैसे आप भी देख लीजिए, माता का फेस भी तैयार है लेकिन ढका हुआ है। अगर आपको इस गैप से देखने मिल रहा होगा तो मतलब माता पूरी तैयार हैं, बस कलर का काम बाकी होगा। माता के हाथ भी बन गए हैं, वाइट वॉश भी मुझको तो दिख गया, अगर आपको दिख पा रहा होगा तो ठीक है, नहीं दिख पा रहा होगा तो इसमें अब मैं कुछ कर सकता नहीं हूँ। इस गैप से अगर आपको दिख रहा होगा तो देख लीजिए, क्योंकि पूरी तरह से ढकी हैं और परमिशन फिर लेने से मिलेगा नहीं, तो कोई मतलब नहीं है। तो ये भी अपडेट आपको मिल चुका है अब।
Country, welcome to the city. Better than the country, country, the city, city. We don't say I love you. Better than the country. Welcome to the city. Better than the country, country, the city, city. Better than the country, welcome to the city. With the girls are pretty and the boys are too. If you wanna love her, you will find plenty. And they do it all, but they don't say I love you.